सेना।
तो कापसे जी, आपके पास स्टोरी है?
हाँ बनते जी, एक है थोड़ी सी, उसको मैं सुना सकता हूँ अगर आप अनुमति।
बिल्कुल बिल्कुल सुनाइए, हम सुनने के लिए तैयार है।
साधु साधु साधु। है ये धम्मपद अट्ठकथा जो है उससे संबंधित है। इस स्टोरी का जो नाम है वो है अ, चोर घातक वत्थु, मतलब चोर को मारने वाला, चोर को जो मारता था वो चोर घातक। तो ये एक समय एक अ, रा- मतलब प्रसेनजित जो थे उनके राज्य में अ, एक व्यक्ति रहता था। और अ, उसका मतलब उसका जो थोड़ा रूप था थोड़ा अलग था, उसके जो बाल थे वो पीले थे। और अ, उस अ, मतलब राज्य में चोर रहते थे, मतलब 499 चोर का एक समूह था। और वो क्या करता था कि जो रास्ते से जाने वाले लोग हैं उनको पकड़ता था, उनको लूटता था, उनका सामान लेता था और जरूरत पड़ी तो वो उनको मारता भी था। तो इस तरीके से वो लोगों को अ, वो जो चोर का समूह था लोगों को बहुत परेशान करता था। तो लोग भी काफ़ी परेशान थे। फिर लोगों ने राजा के पास में गए, राजा को उनकी कंप्लेन किया। राजा ने फिर सोचा कि अब इसको कैसा करना चाहिए। तो राजा जो था वो कोशिश तो बहुत कर रहा था लेकिन अ, उसको पकड़ नहीं पा रहा था। तो फिर सोचे कि राजा प्लस लोग, वहाँ के रहने वाले जो लोग हैं वो दोनों मिलके दोनों का एक ग्रुप तैयार करेंगे और हम उनको पकड़ेंगे। इस तरीके से फिर वो राजा के सैनिक और वहाँ के जो लोग थे वो ऐसे दोनों मिलके उन्होंने मतलब योजना बनाई और उनको पकड़ लिया। तो अ, पकड़ने के पहले की घटना है, मैं थोड़ा भूल गया था। तो वो 499 जो चोर थे, तो ये जो एक व्यक्ति था वो भी अ, उनके ग्रुप में शामिल होना चाहता था। तो ये गया उनके पास में, उनके जो सरदार था उनका जो मेन लीडर के पास में गया और लीडर को बोला कि मेरे को आपके समूह में उम, शामिल होना है, मैं भी आपके तरह रहना चाहता हूँ, आपकी तरह जीवित करना चाहता हूँ। तो जो चोरों का लीडर था वो चोरों के लीडर ने उसको देखते बराबर उसको मना कर दिया। और अ, उसमें थोड़ा सा कुछ क्वालिटी थी कि वो लोगों को चेहरा वगैरह या उनका अ, देख के उनको पहचान लेता था कि ये क्या था। तो उसने बोला कि ये जो व्यक्ति है ये बहुत ही क्रूर है, मतलब अ, ये इतना क्रूर है कि ये अपने माता का स्तन काट के दूध पी अ, खून पी सकता है, ये अपने पिताजी का गला काट के खून पी सकता है, ये इतना क्रूर है। तो इसको उसने वापस भेज दिया। लेकिन बाद में वो जो व्यक्ति है उसने क्या किया कि जो चोरों बाकी जो चोर थे उनके साथ में मित्रता की और उनको अपने तरफ वश में कर लिया। और सब लोग ने जाके फिर वो उनके सरदार को बोले कि भाई ये अच्छा व्यक्ति है और इसको बहुत कुछ आता है, ये हमारे काम में आएगा। अब बहुत लोगों ने बोलने की वजह से उनके जो सरदार है उसने फिर अ, उनको अपने ग्रुप में कर लिया। इस तरीके से वो जो ग्रुप था वो 500 का ग्रुप बन गया। तो 500 का ग्रुप बनने के बाद में फिर जो गाँव के लोग और राजा ने उनको क- पकड़ने की योजना बनाई और पूरे को पकड़ लिया। तो पूरे को पकड़ने के बाद में पूरे 500 लोगों को पकड़ लिया उन्होंने और फिर उनको सजा देने के लिए राजा ने बोला कि अब इसको क्या सजा देना चाहिए। तो जो न्यायाधीश था उसने बोला कि इन लोगों को पकड़ के सबको मारना चाहिए, मतलब इनको वध करना चाहिए, इनका गला काटना चाहिए। तो अभी राजा ने तो अ, न्यायाधीश ने तो फैसला कर दिया कि इनको गले से म, काट के मारना चाहिए, लेकिन अभी इसको मारेगा कौन, क्योंकि उस समय मारना अ, लोगों को पसंद नहीं था और कोई मारना नहीं चाहता था किसी को। तो फिर उनने सोचा कि अब क्या करना चाहिए। तो वो जो सैनिक थे उन्होंने वो 500 लोगों में से पहले उस अ, जो वहाँ का सरदार था, उनका हेड था, उनको बोला कि भाई अगर आप अ, जो अपने 499 लोगों को यदि मारते हो तो आपकी सजा माफ कर दी जाएगी और आपको जीवन दान दिया जाएगा, प्लस आपको रेस्पेक्ट दिया जाएगा, इज्जत दिया जाएगा। तो उसने बोला कि नहीं, बोले मैं अपने साथियों को नहीं मार सकता, मुझे पैसे और इज्जत की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये मेरे दोस्त थे, मेरे साथी, इनके साथ मैंने काम किया, तो मैं इनको इनको नहीं मार सकता। तो इस तरीके से उसने सबको एक एक करके पूछा, बाकी जो थे तो सभी ने इसी तरीके से जवाब दिया, लेकिन जो आखिरी में ये जो चोर लास्ट में जो आया था जो व्यक्ति, तो उसके पास जब सैनिक गए तो उसने बोला कि ठीक है, बोले अगर तुम मेरे को छोड़ते हो और मेरे को इज्जत देते हो तो मैं ये काम कर सकता हूँ। तो उसके बाद में फिर उसके बाद सही निकली, जो सरदार था उसने जो बोला था कि ये मतलब इस तरीके से क्रूर होगा, तो उसके वहाँ पे ब- जो उसने जो गेस किया था वो सही निकला। फिर उसके बाद में क्या किया उसने कि सभी लोगों को, जो 499 लोग थे उन सभी को उसने सर से अ, अलग कर दिया, धड़क से अलग कर दिया मतलब। तो उसको जीवन दान मिल गया और जीवन दान मिलने के बाद में उसको रिस्पेक्ट इज्जत भी मिल गई और उसको फिर अ, अब निर्भय होकर वो रहता था। तो ये इसी तरीके के और भी दूसरे ग्रुप तो उस राज्य में थे, तो दूसरे ग्रुप जो दूसरे डायरेक्शन में थे, तो फिर उन लोग भी वैसे पकड़ के लाए 500 लोगों को। और अब उसको कौन मारेगा, तो उसको कौन मारेगा, तो फिर उन्होंने फिर वही ट्रिक अपनाई कि एक एक को पूछे उन लोगों को। तो उसमें से कोई भी तैयार नहीं हुआ। तो फिर उनको याद आया कि इसके पहले एक जो व्यक्ति था उसने मारा था, अगर उसको फिर से एक बार पूछे, अगर वो तैयार हो जाएगा तो फिर हम उसी को अ, उसी से ये काम करवाएँगे।
तो उसके पास में गए तो फिर उसने उसको भी स्वीकार कर लिया, बोले हम तुमको पैसा देंगे इसके लिए, तो वो तैयार हो गया और उसने फिर वो 500 लोगों की गर्दन को अ, काट दिया। इसी तरीके से चारों दिशा में पाँच पाँच सौ का जो ग्रुप था उस तरीके से उसने कम से कम 2000 लोगों के गले को उसने काट दिया। फिर उसी बीच में क्या हुआ कि इसी तरीके से कुछ लोग और भी अ, मतलब गलत काम करते थे, गुनाह करते थे, तो वो एक दो एक दो इस तरीके से रोज पकड़ के लाते थे। तो फिर उनको लगा कि यार इसको अपन नौकरी दे देते हैं और ये नौकरी करेगा तो हमारी भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और अपन इसको भी काम मिल जाएगा। तो उसने भी तै, वो भी तैयार हो गया। तो इस तरीके से वो रोज एक दो एक दो लोगों के गले काटता था। तो कम से कम उसने 50 साल के आसपास में ये काम किया। फिर अब बाद में ऐसा हो गया कि वो बूढ़ा हो गया, तो बूढ़ा होने की वजह से वो जिस जो लोगों को एक बार में गला काट देता था क्योंकि उसमें ताकत थी, बूढ़ा होने के बाद में उसमें थोड़ा शरीर कमजोर हो गया, तो वो एक बार में या एक झटके में लो वो अम, गर्दन नहीं काट सकता, तो उसको दो या तीन बार अ, वार करना पड़ता था। तो फिर लोगों ने देखा यार वो ये तो एक, एक बार में तो नहीं हो रहा, दो तीन बार मर, तो उसको जैसे जो मरने वाला व्यक्ति था, जो सजा जिसको मिली थी वो बहुत तड़पता था। तो फिर लोगों ने बोला कि नहीं अब ये थोड़ा ठीक नहीं है, अब हमको बदलना चाहिए इस व्यक्ति को। तो फिर उसको वहाँ से रिटायर कर दिया। अब रिटायर होने के बाद में अब उसने सोचा कि अब मैं क्या करूँ। इसके पहले उसके मन में कभी अच्छा कपड़ा पहनने की और अच्छा रहने की कभी ऐसी मन में इच्छा उत्पन्न नहीं होगी, वो ऐसे ही रहता था एक साधारण तौर से। फिर उसने सोचा कि अभी मैं अब, उम, क्या करता हूँ कि अच्छे से कपड़े पहनूँगा, अच्छा खाना खाऊँगा, इस तरीके से उसके मन में विचार आया। तो वो वो उस दिन नदी में गया नहाने के लिए और घर में अपनी जो उसकी घरवाली थी उसको बोला कि आज बहुत अच्छा खाना खीर वगैरह बना के रखना, मैं आके खाऊँगा।
हाँ।
तो वो नहाने के लिए गया और वो घर आने के लिए आ रहा था। तो उस समय उसी दिन अ, उम, भग, अ, उसी उसी समय उसी दिन की बात है जो अ, सारिपुत्र भंते जी थे, तो वो समाधि से उठे और उन्होंने देखा कि आज कोई ऐसा व्यक्ति है क्या जिसको मतलब मेरे अ, ज्ञान से किसी को कोई फल प्राप्त होगा। तो उसकी नज़र में ये व्यक्ति आ गया। तो उसके बाद में फिर उन्होंने देखा कि ये मेरे को दान कर सकता है कि नहीं, तो फिर उन्होंने देखा कि मेरे को दान भी कर सकता है। तो फिर भग, अ, वो अम, भंते सारिपुत्र गए उनके घर के पास में और उन्होंने देखा कि कोई उनके सामने आया हुआ है घर में भिक्षा के लिए। तो वो गए और उनको बुलाया, उनको बहुत अ, आदर के साथ में घर में बुलाया। बुलाने के बाद में उनके लिए एक आसन तैयार किया और आसन में उनको बिठाया और उनको खीर परोस दिया। खीर परोसने के बाद में भंते जी खीर खा रहे थे, तो इसको भी भूख लगी थी। तो और ये क्या कर रहा था कि ये भंते जी को अ, हवा अ, झल रहा था पंखे से। पहले के ज़माने में हाथ के पंखे रहते, तो हाथ के पंखे से भंते जी को हवा दे रहे थे। और वो उनको भी थोड़ा, क्योंकि भंते जी खा रहे थे तो उनको देख रहे थे, तो इनको भी लगा कि मतलब भूख लगी थी तो मैं भी खाना जल्दी खाना मिले, इस तरीके से उसके मन में विचार भी था।
तो भंते ने सारे भंते सारिपुत्र ने भी उनको उनके मन के विचार को जाना और उन्होंने खाना खाने के बाद में फिर उनको बोला कि तुम भी अभी खाना, तुम भी खीर खा लो। तो फिर उसके बाद में ये अ, गए और खीर खाने के लिए लगे। और जब ये खीर खा रहे थे तो फिर भंते को हवा चलने के लिए उनका एक नौकर था, उनको बोला कि तुम अभी भंते को हवा करो, मैं तब तक खीर खाता हूँ। तो जब ये खीर खा रहे थे उस समय में अ, उनका नौकर भंते सारिपुत्र को हवा अम, पंखे से झल रहा था। तो फिर भंते ने बोले कि एक काम करो, नौकर को बोले कि तुम मेरे को हवा मत झलो, और वो जो खीर खा रहा तुम्हारा मालक जो चोर घातक है उसको तुम अ, हवा झलो। तो फिर वो गया और वहाँ हवा झलने लगा। तो इस ये घटना की वजह से उस जो अ, व्यक्ति था वो उसके मन में थोड़ा सा मन में थोड़ा उसको अच्छा लगा कि भाई भंते ने मेरे मेरे लिए बोला, मतलब उसके मन में एक थोड़ा मन में मृदु हो गया, सॉफ्ट हो गया मन उसका। और जब उनका खाना हो गया तो खाना होने के बाद में फिर भंते सारिपुत्र ने उनको धम्म देशना देना प्रारंभ किया। धम्म देशना प्रारंभ जब किया तो उनका मन जो था वो धम्म देशना में लग नहीं रहा था, क्योंकि उसको बार बार वही याद आ रहा था कि भगवान मतलब मैंने तो गलत काम किया जिंदगी भर, मैंने लोगों को मारा, इस तरीके से उसके मन में ध्यान आ रहा था। तो फिर सारिपुत्र भंते जी ने उसको बोले कि भाई क्या बात है, तुम्हारा मन तो धम्म श्रवण में नहीं लग रहा है। तो फिर उन्होंने बताया कि भंते बोले मैंने अपने पूरे जीवन में तो गलत ही काम किया बोले, तो मेरे को वही याद आ रहा है बोले। तो फिर भंते ने बोला कि बोले तूने उन लोगों को स्वयं अपनी मर्जी से मारा कि तुमको किसी ने मारने के लिए बोला? तो फिर उन्होंने बोला कि नहीं बोले मैंने अपनी मर्जी से नहीं मारा, मेरे को तो राजा या उनके सैनिक बोलते तो मैं मारता था। तो फिर बोले फिर इसमें तुम्हारा उतना कोई दोष है नहीं बोले, क्योंकि वो तो तुम तुम तो नौकरी कर रहे थे बोले, तो इसमें तुम्हारा बहुत ज़्यादा दोष नहीं बोले। तो ये सुनने के बाद में फिर उसको मन में थोड़ी शांति हो गई, उसको लगा कि नहीं मैं बहुत ज़्यादा दोषी नहीं हूँ। फिर उसका मन धम्म सुनने में लग गया। फिर उसका मन बहुत ध्यान से उसने धम्म सुना और धम्म सुनते सुनते वहाँ पे वो सोतापत्ति फल में प्रतिष्ठित हो गया, सोतापन्न हो गया। सोतापन्न होने के बाद में जब वो घर जा रहा था, अम, सोतापन्न होने के बाद में जब भंते जी घर जा रहे थे तो भंते जी को छोड़ने के लिए वो रास्ते में आया और रास्ते में जब आया तो वहीं पे एक गाय आई और वो गाय ने उनको सिर सींग से मार दिया और वहाँ पे उनकी मृत्यु हो गई। तो इस तरीके से ये कहानी थी और ये कहानी आप लोगों को शायद अच्छी लगी होगी। आप सबने सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। साधु साधु साधु।
अद्भुत, बहुत ही सुंदर कथा। और मुझे कथा प्रिय भी बहुत है।
साधु।
मेरे गुरु भी बड़े प्यारे तरीके से सुनाते थे ये कथा।
हम सभी ने अपने आप में एक हैबिट डेवलप करना चाहिए कि माता पिता जब कह रहे हैं, जब तक हमारी उम्र शादी की नहीं हो जाती है, है ना, एटलीस्ट तब तक के तो भी, जब तक हम हमारा खुद का करियर नहीं बना देते, खुद के लाइफ में कुछ बन नहीं जाते, कम कम से कम तब तक तो भी हमने अपने माता पिता की सुननी चाहिए। स्पेशली हमारे रहन सहन के तरीकों, कहाँ जाना चाहिए, कहाँ नहीं जाना चाहिए, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, इन सब की बातों को ले, क्योंकि ठीक है, हमको ऐसा नहीं कि हमारे हर डिसीजन गलत होते हैं, या ऐसा नहीं कि माँ बाप के हर डिसीजन सही होते हैं, माँ बाप के भी कैसा डिसीजन गलत हो सकते हैं, पर गलत होने पर भी कहीं ना कहीं माँ बाप हमारे हमारे साथ खड़े रहेंगे, है ना, उनका सपोर्ट हमारे साथ रहेगा। पर जब हम उनके विरुद्ध जाके अपना डिसीजन लेते, अपना डिसीजन गलत साबित होता है, तो तो गिल्ट होता भी है, माँ बाप भी सुनाते हैं, माँ बाप तभी खड़े रहते हैं, पर इधर से सुनना पड़ता है, उधर से भी सुनना पड़ता है, और लगता है कि मैंने क्या की। अगर माँ बाप के बताने पर चले और फिर गलत हुए तो कहीं ना कहीं बोल सकते, देखा पापा मैंने आपकी सुना था, गलत क्या है मेरे साथ, तो कम से कम गिल्ट तो नहीं रहेगा उतना खुद को लेके। तो try to listen your parents, okay. I love you देही। साली राइस होता था अक्सर वो देना सबसे शुभ मान-, मतलब सबसे अच्छा मानते थे बनते लोगों को, और उसी की अक्सर खीर या चावल बनाते थे, है ना। साली, साली करके एक आता है साली रंग, जो साली चावल होता है सबसे अच्छा चावल माना जाता है, या फिर आपका जो ब्राउन राइस होता है ना, जो कहते हैं ना ब्राउन राइस, पता है वो ब्राउन राइस?
ब्राउन।
हाँ, ब्राउन राइस आता है।
यस बनते जो श्रीलंका ज्यादा खाते
श्रीलंका में ज्यादा खाते हैं ना, थाईलैंड में भी ज्यादा खाते हैं। मोस्ट ऑफ बुद्धिस्ट कंट्री में ब्राउन राइस ज्यादा खाते हैं, क्योंकि बुद्ध के समय में ब्राउन राइस बहुत उसको माना जाता था, और काफी हेल्दी भी होता है ब्राउन राइस। अगर आपको ये होता है, क्या बोलते हैं, डेंगू वगैरह होता है, तो उस समय ब्राउन राइस से खिचड़ी ही सबसे पौष्टिक होती है। तो भगवान के समय भी सालीनंग ऐसा गाथा में भी कहा जाता है कि जो चावल होता है वो सालीनंग चावल, तो मोस्टली उस समय इसी प्रकार का खीर बनाते थे, साली चावल से, या फिर वो परोसते थे। ओके, सो खीर, खीर का क्या इंपॉर्टेंस होता है आज Shravasti? What is the important of kheer?
आधु साथ।
जी मैं अभी समायोजना करता हूँ। <clears throat> कायेन वाचाय चित्तेन पमादेन मया कतं अचयं खमत मे भन्ते भूरि पय्य तथागत। कायेन वाचाय चित्तेन पमादेन मया कतं अचयं खम मे धम्म सन्दिट्ठिक अकालिक। कायेन वाचाय चित्तेन पमादेन मया कतं अचयं खम मे संघ पुण्यं कृतं अनुत्तर।
पुण्यनुदम याचना। ओकास वंदामि भन्ते मया कतं पुण्यं सामिना अनुमोदितब्बं।
साधु साधु अनुमोदामि।
सामिना कतं पुण्यं मया दातब्बं।
साधु साधु अनुमोदामि।
ओकास द्वारत एन कतं सब्बं अच्चयं खमत मे भन्ते।
अहं खम्मामि तुम्हें।
ओकास खमामि भन्ते द्वितीयंपि ओकास खमामि भन्ते तृतीयंपि ओकास खमामि भन्ते।
यथा वरिवः पुरा परिपूरयन्ति सागरं एवमेव इतो दिन्नं पेतानं उपकम्पति शितं वचितं तुम्हं क्षिप्रमेव समेतु सत्ये पुरं चित्तसङ्कल्पा चन्दोपन्नरसो यथा मणि ज्योतिरसो यथा अभिवादन शीलस्य नित्यं पचान् चत्वारो धम्मा वर्धन्ति आयु वर्णं सुखं। साधु।
साधु साधु साधु।